हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Prashant Chaturvedi इस यूट्यूब चैनल पर, जिसमें फ्रेंड्स आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों की आने वाली एग्जाम्स के लिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इसको देखने वाले हैं। ये इस टॉपिक का पार्ट नंबर वन रहेगा। इसके आगे में हम और भी वीडियोस लेकर आएंगे जिसमें हम लोग इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन पर बेस्ड इंफॉर्मेशन को और एमसीक्यूज़ को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आगे बढ़े उससे पहले मैं जल्दी से आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि आप लोगों के आने वाली एटीसी एग्ज़ाम के लिए जो है ऑनलाइन कोर्सेज चल रहे हैं। आपको कोई भी इससे रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हो या व्हाट्सएप कर सकते हो फ्रेंड्स, आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो चलिए जल्दी से हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेशन दूंगा फ्रेंड्स, पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसका कंटेंट पढ़ाऊंगा और उससे रिलेटेड फिर क्वेश्चन पूछूंगा। आपको क्या करना है, आप लोगों ने ये इन्फॉर्मेशन सुननी है, ध्यान से समझनी है और फिर मैं जो क्वेश्चंस आपसे पूछूंगा उसके आंसर्स आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर करने हैं। इससे आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग और ज़्यादा बेहतर होंगी, आप लोग बेहतर तरीके से ज़्यादा समय तक इन सारी चीज़ों को याद रख पाओगे। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। हम लोग आज जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सबसे पहले देखने वाले हैं वो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ। अब देखिए इसमें से कई बार क्वेश्चन आता है। सबसे पहले तो ये आता है कि डब्ल्यूटीओ की स्थापना या इसका फाउंडेशन कब रखा गया था, तो आपको याद रखना है एक जनवरी 1995, फर्स्ट जनवरी 1995 को इसको स्थापित किया गया था जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर में। ठीक है, तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। एट प्रेजेंट इसके डायरेक्टर जनरल कौन है ये भी क्वेश्चन आ सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि कुछ समय पहले ये क्वेश्चन करंट अफेयर्स के अंदर में भी था। फर्स्ट अफ्रीकन वुमेन चीफ जो है, पहली अफ्रीकन और पहली महिला चीफ डब्ल्यूटीओ की बनी थी, जिनका नाम था यहाँ पर में नगोजी ओकोन्जो इवेला। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, नगोजी ओकोन्जो इवेला ये पहली अफ्रीकन और पहली महिला फर्स्ट विमेन चीफ है डब्ल्यूटीओ की। इसी वजह से ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए। ठीक है, तो डब्ल्यूटीओ की स्थापना फर्स्ट जनवरी 1995 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर्स आप लोगों को मिलेंगे जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इसकी अभी डायरेक्टर जनरल या इसकी मुखिया जो है नगोजी ओकोन्जो इवेला है, ये अफ्रीका से बिलोंग करती है, ये याद रखना है आप लोगों ने। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं अगर आप लोगों से बताऊं तो अभी डब्ल्यूटीओ के 164 मेंबर कंट्रीज है। ठीक है, तो 164 मेंबर्स है, जिसमें से अफगानिस्तान सबसे रिसेंट है। 164th नंबर का मेंबर बना था अफगानिस्तान 2016 में। ठीक है, तो डब्ल्यूटीओ के टोटल 164 मेंबर्स है, अफगानिस्तान सबसे रिसेंट में मतलब 2016 में बना था, ये आप लोगों को याद रखना है। इसके अलावा डब्ल्यूटीओ के 22 ऑब्जर्वर जो गवर्नमेंट्स है वो भी है आपके, जो उसके मेंबर नहीं है बट उसके साथ में मिलकर काम करते हैं। ओके, आप लोगों को मेन याद रखना है 164 मेंबर कंट्रीज।
इसके अलावा हम अगर हम देखें फ्रेंड्स तो डब्ल्यूटीओ के पहले क्या था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के पहले हमारे वर्ल्ड में या हमारे इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर में ट्रेड को कौन मॉनिटर करता था, तो वो था आप लोगों का गैट। देखिए फ्रेंड, गैट का फुल फॉर्म है general agreement on trade and tariffs and trade, ठीक है। तो general agreement on tariffs and trade GATT जो है इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट जनवरी 1948 को, ठीक है, 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन फ्रेंड्स फर्स्ट जनवरी 1995 को इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया गैट को, और गैट के जगह पे आपका आया था डब्ल्यूटीओ। तो डब्ल्यूटीओ का जो है पहले कौन था, डब्ल्यूटीओ से पहले कौन काम कर रहा था, तो आपका आंसर होना चाहिए GATT, general agreements on tariffs and trade. इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट जनवरी 1948 को, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो, 1948 में गैट बना था, 1995 में डब्ल्यूटीओ ने उसकी जगह ले ली। अब देखिए हुआ यूं कि जो general agreement on tariffs and trade GATT था आप लोगों का, उसकी एक लास्ट राउंड की मीटिंग हुई, बहुत लंबी चली, आर्ग्यूमेंट्स हुए और निगोशिएशंस हुए, अलग-अलग कंट्रीज़ ने अपने अपने पक्ष रखे कि कितनी छूट इंटरनेशनल ट्रेड को देनी चाहिए, कितने टैक्स लगना चाहिए, जो एक कंट्री है जो एक्सपोर्ट कर रहा है और जो दूसरा कंट्री इंपोर्ट कर रहा है उसके बीच में कितनी छूट होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि जो दूसरा जो कंट्री एक्सपोर्ट कर रहा है वो बहुत ज़्यादा दूसरे देश के अंदर में बहुत ज़्यादा सामान भेज दे कि जो कंट्री इंपोर्टर है, जो इम्पोर्ट जहाँ पर में वो माल भेजा जा रहा है वहाँ का जो लोकल इंडस्ट्री है, वहाँ की जो लोकल इंडस्ट्री है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, ऐसा भी तो नहीं होना चाहिए ना। तो दोनों ही जो पक्ष है उनको ध्यान में रखकर बहुत सारी बातें हुई। ये 1986 से लेकर 1994 तक चला, ये पूरा जो एग्री जो पूरा लास्ट राउंड की जो मीटिंग्स थी वो बहुत लंबी चली 1986 से 1994 तक। इसी को उरुग्वे राउंड भी बोला जाता है। वैसे ये उरुग्वे क्या है, ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स। उरुग्वे जो है आपको याद रखना है साउथ अमेरिका की एक कंट्री है, ठीक है, साउथ अमेरिका में एक कंट्री है उरुग्वे, जिसकी कैपिटल जो है मॉन्टेवीडियो है, ये भी याद रख लेना आप लोग। तो साउथ अमेरिका में एक कंट्री उरुग्वे है, उसकी कैपिटल है मॉन्टेवीडियो, ठीक है, मॉन्टेवीडियो। चलिए, तो बस इतना आप लोग थोड़ा सा याद रख सकते हो। Now friends, अगर हम लोग आगे बढ़े, एक क्वेश्चन देख लेते हैं इससे रिलेटेड। आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखोगे। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ जो है इसको कब स्टार्ट किया गया था, जल्दी से आप लोग कमेंट में आंसर लिख दीजिए मेरे बताने से पहले, ताकि आपको लंबे समय तक ये चीज़ याद रहे। तो 1995, फर्स्ट जनवरी 1995 को डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई थी। आपको बताना है डब्ल्यूटीओ के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर में है, ठीक है। डब्ल्यूटीओ जिसने गैट को रिप्लेस किया था, तो डब्ल्यूटीओ के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर में मिलेंगे आप लोगों को? स्विट्जरलैंड, जिनेवा के अंदर में। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से रहेगा। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में मैं आप लोगों को जानकारी दे देता हूँ, ध्यान से सुनिए आप लोग।
वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है फ्रेंड्स, इसके हेडक्वार्टर्स आप लोगों को मिलेंगे कोलोगनी, ठीक है। कोलोगनी जिनेवा के अंदर में एक जगह है, कोलोगनी जिनेवा में, स्विट्जरलैंड के अंदर में। ओके, तो कोलोगनी स्विट्जरलैंड के अंदर में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर्स है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना 24 जनवरी 1971 के अंदर में, ठीक है, 24 जनवरी 1971 में हुई थी। जब इसकी, इसका फॉर्मेशन किया गया था उस समय में इसका नाम था यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम, ठीक है, यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम। बस नाम चेंज कर दिया गया 1987 के अंदर में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। बाकी जैसे आप लोगों को पता है गैट के जगह पे आपका डब्ल्यूटीओ आया था, वहाँ पर मैं पूरा स्ट्रक्चर ही चेंज हुआ था, बट यहाँ पर मैं ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर मैं यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम इसका नाम था, इसका नाम चेंज करके वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कर दिया गया बस 1987 में। तो इसी वजह से हम लोग यहाँ पर मैं बोलते हैं कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है इसकी, इसकी जो फाउंडेशन है वो 24 जनवरी 1971 में ही हुई थी, बस नाम चेंज हुआ है इसका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 1987 के अंदर में, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो स्थापना है वो किसने की थी, किसने इसको फाउंड किया था? ये किया था फ्रेंड्स आप लोगों ने याद रखना है क्लॉस श्वाब ने, ठीक है। तो क्या नाम है उनका? क्लॉस श्वाब। क्लॉस श्वाब वह व्यक्ति है जिन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम के नाम से 24 जनवरी 1971 में कोलोगनी, जो जिनेवा में एक जगह है स्विट्जरलैंड के अंदर में, वहाँ पर मैं इसको स्थापित किया था। स्विट्जरलैंड में एक जगह है दावोस नाम से, ठीक है। यहाँ पर मैं हर साल एक एनुअल मीटिंग होती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की। तो दावोस मीटिंग या दावोस जो है यहाँ पर मैं एक सम्मेलन कहाँ पर, किस संस्था का होता है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका दावोस एक मीटिंग होती है, एनुअल मीटिंग दावोस में, तो आप लोगों को याद रखना है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, ठीक है। दावोस में इसका हेडक्वार्टर्स नहीं है, बट दावोस नाम की एक जगह है जहाँ पर मैं हर साल वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अपना एक, एक सम्मेलन आयोजित करता है, एक मीटिंग आयोजित करता है, जिसमें दुनिया भर से बहुत सारे जो स्टेक होल्डर्स है जो इकोनॉमी के अंदर में, दुनिया की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करते हैं, वो लोग आते हैं, ठीक है, बातचीत करते हैं, अपने प्रेजेंटेशंस देते हैं। ओके, तो दावोस सम्मेलन वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से रिलेटेड है, ये याद रखना है आप लोगों ने। Now friends, world economic forum बहुत सारी रिपोर्ट्स जो है वो रिलीज करता है। उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट वाली जो रिपोर्ट्स है उसकी लिस्ट यहाँ पर मैं, आपको पता है कई बार ऐसे पूछा जाता है कि ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट कौन निकालता है, तो उसका आंसर होगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। आप लोगों से कई बार ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों से कि ग्लोबल कॉम्पिटेटिवनेस रिपोर्ट कौन निकालता है, ठीक है, तो आंसर होगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो आप क्या कीजिए, इसका एक बार स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हो या इसको नोट डाउन कर सकते हो और दो तीन बार आप बस रिवाइज कर लीजिए, थोड़ा सा रिवाइज करोगे आप लोगों को याद हो जाएगा। कम से कम आप लोग ये वाला ग्लोबल कॉम्पिटेटिवनेस रिपोर्ट, ठीक है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, ठीक है, global IT report, global risk report, at least इतना तो याद कर ही लेना आप लोग जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ठीक है, ये चार पहले वाले, ठीक है, तो ये आप लोग इनको याद कर सकते हो, ये रिपोर्ट्स वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है।
चलिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर मैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर में लोकेटेड है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स कोलोगनी के अंदर में। कोलोगनी, ठीक है, कोलोगनी ये कहाँ पर में है? कोलोगनी, कोलोगनी स्विट्जरलैंड जिनेवा में ही है। तो जिनेवा स्विट्जरलैंड, ठीक है, वहाँ पर में कोलोगनी नाम की जगह है जहाँ पर मैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर है। तो सबसे क्लोजेस्ट आंसर आप लोगों का जिनेवा हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स आप लोगों का एशियन डेवलपमेंट बैंक। देखिए एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन्थ दिसंबर 1966 को। इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स मनीला फिलीपींस के अंदर में, ठीक है। मनीला के अंदर में भी फ्रेंड्स एक जगह है आप लोगों की मंडल्यू योंग, ठीक है। तो मंडल्यू योंग करके एक जगह है मनीला फिलीपींस के अंदर में, तो यहाँ पर में इसके हेडक्वार्टर्स है। जनरली मंडल्यू योंग की जगह पे फिलीपींस आता है या फिर मनीला ही आता है, तो मनीला आप लोग याद रख सकते हो एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स एडीबी का। अभी इस समय एडीबी के करंट प्रेसिडेंट कौन है, तो ये आप लोग याद रखेंगे फ्रेंड्स मात्सुगु आसाकावा, ठीक है। तो मात्सुगु आसाकावा जो है इसके प्रेसिडेंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है आप लोगों ने। एडीबी जो है फ्रेंड्स इस आ, इस समय में यहाँ पर में इसके मेंबर्स कितने हैं, तो 68 मेंबर कंट्रीज है इसके, ये भी आप लोग याद रखोगे, जिसमें से 49 ठीक है एशिया के है और 9 एशिया और पैसिफिक रीजन जो है आप लोगों को आपको पता है पैसिफिक जो ओशियन है उसके आसपास वाले, और 19 जो है वो बाहर के हैं। तो एशिया पैसिफिक, एशिया या फिर पैसिफिक ओशियन से जो कंट्रीज टच है वो, तो उनको मिलाकर एशिया पैसिफिक बोला जाता है। तो 49 एशिया पैसिफिक के कंट्रीज हैं 49, और 19 उसके बाहर के हैं, ठीक है। आपको नाम याद नहीं करने कौन कौन से पूरे टोटल 68, बस ये याद रखना है कि 68 मेंबर कंट्रीज है एशियन डेवलपमेंट बैंक के। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर में है, मनीला फिलीपींस में है, ये याद रखना है आपने। 1966 में इसको फाउंड किया गया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक के अंदर में सबसे ज़्यादा शेयर किसके है, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के अंदर में सबसे ज़्यादा जो शेयर है वो मिलेंगे आप लोगों को जापान के, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने। तो जापान के सबसे ज़्यादा शेयर है इसके अंदर में, ओके। उसके बाद में बारी आती है आप लोगों की यूएसए की, और उसके बाद में चाइना और इंडिया चौथे नंबर पे आता है। तो India is the fourth largest stake holder in Asian Development Bank, ये भी आप लोग याद रख सकते हो। तो जापान के पास में सबसे ज़्यादा स्टेक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का सबसे बड़ा स्टेक होल्डर कौन है या शेयर होल्डर कौन है, ये क्वेश्चन बन सकता है आपका एग्जाम में। जापान के पास में है 15.677%। परसेंटेज नहीं भी याद रखोगे तो चलेगा, एटलीस्ट आप लोगों को ये याद रखना है पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे नंबर पे कौन है, क्योंकि इंडिया भी यहाँ पर में फोर्थ नंबर पे आता है। पहला और चौथा तो एटलीस्ट याद रख ही लेना आप लोग। फर्स्ट नंबर पे जापान है और फोर्थ नंबर पे इंडिया है एशियन डेवलपमेंट बैंक के शेयर होल्डिंग के मामले में।
एक question, where is the headquarter of Asian Development Bank? ये क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर में। एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स मनीला, फिलीपींस के अंदर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स, एशियन डेवलपमेंट बैंक को स्टैब्लिश कब किया गया था? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक को स्टैब्लिश किया गया था 19 दिसंबर 1966 के अंदर में, ठीक है। तो 1966 यहाँ पर मैं आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं आप लोगों का, आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से कर दीजिए मेरे बताने से पहले। In which years was the World Trade Organization establish? World Trade Organization की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी 1995 को, ठीक है। ये भी याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने डब्ल्यूटीओ के बारे में देखा। डब्ल्यूटीओ से पहले था गैट, ओके। गैट की स्थापना हुई थी 1948 में, 1948 में। इसका फुल फॉर्म क्या था? ठीक है, गैट 1948 से 1994 तक रहा, 31 दिसंबर 1994 तक। 1 जनवरी से डब्ल्यूटीओ ने इसको टेक ओवर कर लिया था। तो इसका फुल फॉर्म क्या था फ्रेंड्स? इसका जो आप लोगों का फुल फॉर्म था वो था general agreement on trade and tariff. तो general agreement on trade and tariff, ये इसका फुल फॉर्म था गैट का, general agreement on trade and tariff. तो फ्रेंड्स ये आज का आप लोगों का पार्ट नंबर वन था, ठीक है। इसको हम लोग और भी ऑर्गेनाइजेशन से जो पार्ट नंबर दो में हम लोग देखेंगे, छोटे-छोटे वीडियोस रख रहे हैं ताकि आप लोग इसको आसानी से याद कर सके, सारी चीज़ों को आप लोग समझ सके। तो ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट नंबर वन है। आप लोग बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, क्या आप लोग इसका पार्ट टू जल्दी से देखना चाहते हो, क्या आप लोग इन सारी चीज़ों को और डिटेल में पढ़ना चाहते हो, एमसीक्यूज ज़्यादा करना चाहते हो, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो ताकि हम लोग और ज़्यादा एमसीक्यूज आप लोगों के लिए लेकर आ सके। तो ये पार्ट एक छोटा सा पार्ट था, पार्ट नंबर दो भी आप लोगों को जल्दी से मिल जाएगा ताकि आप लोग उसको भी रिवाइज कर सके। तो एटलीस्ट आप ये जो तीन चार ऑर्गेनाइजेशंस मैंने इस वीडियो में आपको कराया है, एटलीस्ट आप जल्दी से उनको कर लीजिए ताकि इनमें से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप लोग उसको सॉल्व कर सके। बाकी आप लोगों को कोई भी सवाल हो, कोई डाउट हो आपको, तो आप इन नंबर्स पर कॉल करके जानकारी हासिल कर सकते हो। ओके, तो मिलते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट लेक्चर में इसके पार्ट नंबर दो में। तब तक के लिए thank you very much, take care and bye, God bless you all, thank you very much.